आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज है World cup का सेमीफाइनल, दो बजे मैच शुरू होगा। पिछली बार भाई दिल टूटे थे मुझे, मैं भूला नहीं हूं, मतलब 2003 का जो World cup और 2019 का जो World cup, इसमें दिल टूटे थे, ठीक है। और 2019 का हम लोग लगभग रविंद्र जडेजा ने पुल ऑफ कर ही दिया था, बट फिर वो रन आउट। तो आज हम बात करेंगे 1975 से लेकर 2023 तक की कहानी। आज हम World cup का पूरा सफर देखेंगे जो भारत ने 1975 से लेकर अभी तक का किया। देखिए आ, मेरी आदत है कि मैं ऐसे ही करता हूं लेक्चर्स, ठीक है, मेरे पास कुछ रहता नहीं है, ठीक है, किताबें पढ़ता हूं और बस जो दिमाग में रहता है वो करता हूं। भगवान ने थोड़ी सी अच्छी दी है मेमोरी पावर, लेकिन फिर भी मैं आपसे ये बोलूंगा कि हो सकता है रन में थोड़ी बहुत चूक हो जाए, ठीक है, बट मैं करीब लगा दूंगा, तो आप तीन चार पांच रन आगे पीछे कर लीजिएगा, ओके। तो हम शुरुआत करेंगे अपने लेक्चर्स की, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको बता दूं कि हमारा जो सेल है 50% ऑफ। देखिए हम सेल सिर्फ इसलिए बढ़ाते हैं क्योंकि आप लोग कहते हो। कल एक लड़का मेरे घर पे आ गया, तो वही है कि हमने सिर्फ कल के लिए ये सेल बढ़ा दी है, दिवाली सेल 50% ऑफ है। बहुत कॉल्स आए, रात के नौ नौ दस दस बजे तक कॉल्स अटेंड की है। तो आप 50% जिसको भी लेना है वो ले सकते हैं। कल तक बस सेल है, फिर हम इसको ऑफ कर देंगे। दिवाली की सबसे बड़ी सेल 150 200 के इस बार जो हमने course निकाले वो बिक रहे हैं, ठीक है। मतलब आप ये समझिए कि बहुत ही कम, जो course आपको 20-25 हज़ार में मिलेंगे, एनएलपी का course पचास हज़ार का, वो हमने सिर्फ और सिर्फ कितने का इस समय 200 का मिल रहा है, जिसकी क्लासेस चल रही है, साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर मयूर दास ले रही है। तो शुरुआत करते हैं 1975 से। देखो पहले World cup जो था ना, एक देखिए इंग्लैंड में क्रिकेट आया, इंग्लैंड से क्रिकेट आया, और आपको पता है कि पूरी दुनिया क्रिकेट नहीं खेलती है क्योंकि इंग्लैंड खेलती है, वो एक कॉलोनाइजिंग स्पोर्ट माना जाता है, बट क्रिकेट दुनिया का दूसरा सबसे पॉपुलर गेम है। शायद बहुत लोगों को पता नहीं होगा, सॉकर के बाद, फुटबॉल के बाद सबसे ज्यादा क्रिकेट देखा जाता है पूरी दुनिया में, ठीक है। तो क्रिकेट की बात करें तो बहुत सारी टीमें नहीं खेलती, टफ स्पोर्ट्स है, it's a very tough sport. अब देखिए 1975, 1979 की बात करने का कोई फायदा नहीं है। इंग्लैंड ने क्रिकेट को जन्म दिया और इंग्लैंड ने ही उसको होस्ट किया था, 1975 वाला भी, 1979 वाला भी। भले इंग्लैंड ने होस्ट किया, ज्यादा टीमें उस समय क्रिकेट नहीं खेलती थी, उस समय इंटरनेशनल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस होता था, आईसीसी नहीं था, पैसे भी इतने नहीं होते थे। लेकिन दोस्तों यहां पे टीम जो जबरदस्त थी वो थी वेस्ट इंडीज। आज बहुत दुख होता है कि वेस्ट इंडीज World cup के लिए भी क्वालिफाई नहीं कर पाती, लेकिन उस समय की जो टीम थी, विव रिचर्ड, ओहो हो हो, उन्नीस सौ तिरासी World cup की भी कहानी बताऊंगा। ऐसे एरोगेंस में आए, ये छक्का चौवा, बस चार ओवर में गेम खत्म, और यही एरोगेंस उनको ले डूबा। उन्नीस सौ तिरासी में ना जीत जाती वेस्ट इंडीज, बहुत शानदार। तो 1975 में इंग्लैंड में World cup हुआ, 1975 में भारत, उन्नीस सौ, नाइनटीन सेवेंटी फाइव और 1979 दोनों ही बार इंग्लैंड में ही World cup हुआ। उस समय क्रिकेटिंग ग्राउंड में ही वही होते थे, बढ़िया।
तो भारत उस समय वेंकट राघवन जो थे वो आ, आ, कप्तान थे भारत के। इतना घटिया परफॉर्मेंस दिया था भारत ने, मतलब आप ये समझिए कि उस समय कुछ नहीं था भारत के पास, मतलब क्रिकेट के पास, क्रिकेट इतना ज्यादा फेवरेबल गेम नहीं था, बस जाते थे घूम घाम के आ जाते थे। जैसे आज आप समझ लो कनाडा, नेपाल, ऐसी भारत की टीम थी उस समय, ठीक है। आप ये समझिए कि 1979 तक श्रीलंका से हार गया था भारत, ईस्ट केनिया से खाली एक मैच जीता था, ईस्ट अफ्रीका से, बाकी सबसे मैच हारा था। उस समय खाली छह सात टीमें खेलती थी। पाकिस्तान बढ़िया कर रहा था, हाँ पाकिस्तान ने दो मैच जीत लिए थे 1979 में, लेकिन Pakistan, Australia, West Indies, England थी उस समय, श्रीलंका, ईस्ट अफ्रीका, भारत, बस इतनी खेली, केनिया, बस यही सारी टीमें क्रिकेट खेलती थी, ज्यादा नहीं। तो अब यहां पे आप ये समझिए कि भारत का इतना बेकार परफॉर्मेंस था 1975 और 1979 World cup में कि सबने उम्मीदें छोड़ दी कि छोड़ो यार कुछ होना जाना है नहीं। लेकिन किसका परफॉर्मेंस बहुत भयानक था? वेस्ट इंडीज। उस समय वेस्ट इंडीज, आज की जो इंडिया या अभी कुछ समय पहले की जो ऑस्ट्रेलिया थी वो थी, उससे भी तगड़ी थी। उस समय हेलमेट नहीं, हेलमेट का स्ट्रैप नहीं होता था, हेलमेट भी नहीं होता था, जो पैड्स की क्वालिटी थी वो इतने अच्छे नहीं होते थे, एक बहुत बहुत मुश्किल होता था, ठीक है। तो 1975 में एक से एक Malcolm Marshall, Michael Holding, Ian Bishop, भयानक बॉलर्स। क्रिकेट बैट्समैन की बात करें तो गॉर्डन ग्रीनिज, क्लाइव लॉयड, आपके विव रिचर्ड, बहुत जेफरी डुजॉन, भयानक। मतलब जब खेलते थे तो लगता ही नहीं, सब बस आते थे खेल के। इसीलिए वेस्ट इंडीज का, वेस्ट इंडीज वैसे अमेरिका के पास है यार, बड़ा दिक्कत है क्योंकि अगला जो World cup, अगले साल जो ट्वेंटी ट्वेंटी World cup होने वाला वेस्ट इंडीज में और रात में मैचेस आते हैं, तो अमेरिका के पास है। तो वेस्ट इंडीज एक बहुत छोटे छोटे आइलैंड्स है, है ना। अब उसमें जमैका एक अलग देश हो गया, मतलब अलग अलग है, ठीक है, पोर्ट ऑफ स्पेन, सब अलग अलग एक तरीके से छोटे छोटे आइलैंड है, इनको आप पूरा कंबाइन करके वेस्ट इंडीज बोला जाता है। तो क्रिकेट यहां का नेशनल स्पोर्ट है, क्यों? क्योंकि क्रिकेट में उन्होंने कमाल किया। तो भारत को कोई उम्मीदें नहीं थी। लेकिन फिर आता है उन्नीस सौ तिरासी। हालांकि वनडे में भारत उस समय वनडे मैच 60 ओवर के होते थे, 60 ओवर्स के होते थे, उस समय 50 ओवर के मैच नहीं होते थे। लेकिन वनडे में दोस्तों भारत टेस्ट में बहुत बढ़िया कर रहा था। आपको जान के हैरानी होगी, सुनील गावस्कर के टेस्ट मैच में 34 शतक हैं, वनडे में शतक ही नहीं बना पा रहे थे वो। उन्नीस सौ सत्तासी शतक ही नहीं उनका, सेंचुरी नहीं वनडे में, तो वनडे अलग होता था। तो अब बात करते हैं हम 1983 World cup, उन्नीस सौ तिरासी World cup की कमाल की टीम। देखिए यहां से भारत का इतिहास बदल गया, क्रिकेट का इतिहास, यहां सब कुछ बदलने वाला है। और भारत में जो क्रिकेट पूजा जाता है ना, thanks to Kapil Dev, रोंगटे खड़े हो जाएंगे कहानी सुन के आपके। भारत गई, बहुत जो प्लेयर्स थे उनको लगा कि चलो बस घूम के आ जाएंगे, बढ़िया है, कहीं हनीमून मना के आ जाएंगे। इंग्लैंड, इंग्लैंड में ही 1983 भी इंग्लैंड में हुआ, तो ठीक है जाएंगे बस और बढ़िया तरीके से हम घूम घाम के आएंगे और अच्छा लगेगा। किसी को कोई उम्मीद नहीं, तो उस समय पैसे भी नहीं होते थे, जर्सी भी एक ही थी। और उस समय आज तो जैसे बहुत पैसा क्रिकेट में, उस समय था ही नहीं। आपके पूरे मैच में बस लिमिटेड ही पैसे मिलते थे, बीस बीस पाउंड मिलते थे। तो पूरी टूर्नामेंट के वो भी स्पॉन्सर नहीं थे, कुछ नहीं था, बस चलो गए, एक फॉर्मेलिटी करके आ जाएँगे। लेकिन Kapil Dev visionary captain, English नहीं बोलते कपिल देव को इसलिए हटाया जाता, इंग्लिश नहीं बोल रहे हैं। <laughs> तो कपिल देव ने बहुत फेमस वही कि भाई आपको इंग्लिश World cup जिताएगी कि आपको बैटिंग या बॉलिंग World cup जिताएगी। तो कपिल देव जो है वो कप्तान, और कपिल देव का माइंडसेट अलग था, ठीक है। तो हरियाणा हरिकेन कपिल देव जो है उस समय श्रीकांत, सुनील गावस्कर, आपके आ, आ, मदन लाल हो गए, यशपाल शर्मा हो गए, इस एक से एक दिलीप वेंगसरकर, जबरदस्त प्लेयर थे, ठीक है, कमाल के प्लेयर थे जो कि जा रहे थे। क्रिस श्रीकांत, श्रीकांत बहुत बढ़िया, मतलब कहते हैं ना कि सहवाग जब भारत में सबसे तेज श्रीकांत खेलते थे, ओपनिंग करते थे, बहुत बढ़िया खेलते थे। 1983 World cup का आगाज होता है उन्नीस सौ तिरासी में। भारत का पहला मैच किसके साथ? वेस्ट इंडीज। वेस्ट इंडीज के साथ भारत आई, वह हरा दिया वेस्ट इंडीज को, नामुमकिन। वेस्ट इंडीज बहुत घमंड में, अरे ऐसी की तैसी, हरा दिया भारत ने। सबके कॉन्फिडेंस आसमान पे कि वेस्ट इंडीज को कैसे हरा दिया। आप ऐसा समझिए कि आज अफगानिस्तान जैसे पाकिस्तान को हराया वैसा हिसाब किताब नहीं, या ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया था लगभग लगभग, भारत को हरा दे, सब हक्के बक्के, अरे बाप रे। अगला मैच जिम्बाब्वे, उस समय जिम्बाब्वे अच्छी टीम हुआ करती थी, जिम्बाब्वे को हरा दिया। देखिए भारत के हर टीम से दो मैच थे जो ग्रुप था, ठीक है, आठ टीमें कुछ खेल रही थी, ठीक है, तो हर टीम से दो दो मैच खेलने थे लीग स्टेज में। बहुत बढ़िया यार, वेरी गुड। उसके बाद फिर अगला मैच होता है किसके साथ? दोबारा वेस्ट इंडीज के साथ, नहीं ऑस्ट्रेलिया के साथ था, हाँ ऑस्ट्रेलिया के साथ था, सॉरी सॉरी, तीसरा मैच इंडिया का ऑस्ट्रेलिया के साथ था, और ऑस्ट्रेलिया ने वो मैच जीत लिया भारत से। फिर उसके बाद चलो कोई बात नहीं, फिर अगला वेस्ट इंडीज के साथ जीत लिया, भारत एक सौ बासठ पे ऑल आउट और वेस्ट इंडीज ने चेज, चेस कर लिया। तो यानी कि पहले दो मैच जीते, बाद में दो मैच हार गए, इंडिया का कॉन्फिडेंस एकदम नीचे। लेकिन कपिल पाजी, अगला मैच होना था जिम्बाब्वे के साथ, और उस समय दूरदर्शन पे लाइव टेलीकास्ट होता था। अब दूरदर्शन पे क्या होता था, लाइव टेलीकास्ट, लेकिन उस मैच का लाइव टेलीकास्ट नहीं हुआ था। अब यहाँ पे भारत पहले बैटिंग कर रहा है, कपिल देव शावर लेने गए, एकदम से कपिल देव के दरवाजे पे खटखटाने की आवाज आती है, पाजी निकलो निकलो पाजी निकलो। कपिल देव कह रहे भाई क्या हो गया यार, कहता पूरी टीम आउट हो रही है, तीन विकेट गिर गए, जल्दी निकलो, चार विकेट गिर गए। कपिल देव आते हैं और उसके बाद वो उन्होंने जो 175 रन की पारी खेली, उड़ा दिया जिम्बाब्वे को। भारत ने शायद 240 रन if I am right बनाए थे, थोड़ा बहुत आगे पीछे आप कर लीजिएगा, और जिम्बाब्वे 213 पे ऑल आउट हो गई थी। वो जो पारी खेली थी 18 जून उन्नीस सौ तिरासी, छोटा सा मैदान था थोड़ी ही दूर पे, वो पारी जो है उसने भारत को डिफाइन कर दिया। वहाँ से भारत बोला कि अब तो हम जीत के ही जाएँगे। मेरे ख्याल में जो प्रिकर्सर होता है ना World cup जीतने का, वो यहाँ से शुरू हो गया कि आप पूरी की पूरी टीम इतने जबरदस्त उत्साह में कि ऐसी की तैसी कर देंगे। उसके बाद अगेन फिर ऑस्ट्रेलिया को बहुत बुरी तरीके से हराया, 113 रन पे हमने ऑल आउट कर दिया ऑस्ट्रेलिया को।
और फिर भारत पहुंचती है सेमीफाइनल में, इंग्लैंड, इंडिया और इंग्लैंड का सेमीफाइनल होना था। अब इंडिया जो ऐसा हिसाब किताब था कि इंडिया और इंग्लैंड का सेमीफाइनल होना था और सबको लग रहा था इंग्लैंड तो जीतेगी यार, क्या करना है, मतलब इंडिया बस ऐसे फ्लूक है, हर कोई कहता है तुक्का है, तुक्के में इंडियन टीम पहुंच गई है। तो इंडिया ने पहले बैटिंग की, शायद उसमें भी 230 240 बनाए थे इंडिया ने, 213 रन पे इंग्लैंड को ऑल आउट कर दिया था। आपको बता दूं कि इसमें बड़ा एक आ, कमाल का वाकया है। उस समय जो बीसीसीआई प्रेसिडेंट थे, मैं नाम भूल रहा हूं, उन्होंने बोला था कि इंग्लैंड से कि हमको दो टिकट दे दीजिए फाइनल की, तो इंग्लैंड ने मना कर दिया था। इंग्लैंड ने बोला कि <laughs> तुम पहुंच के दिखाओ बेटा, तुम्हारी औकात नहीं है। ये ऐसा चुभ गया था कि इंडिया ने बोला कि अब तो हरा के दिखाएंगे। 1900 फिर उसके बाद उन्नीस सौ तिरासी का फाइनल लॉर्ड्स में, सामने वेस्ट इंडीज अगेन, भारत ने एक सौ तिरासी रन बनाए 60 ओवर में। अब ये बहुत कम टोटल था, उस समय भी कम टोटल था, और 60 ओवर तो लग रहा था वेस्ट इंडीज आसानी से चेस कर लेगी, लेकिन भारत इस समय बहुत सारी टीमों को हरा के आई थी और कॉन्फिडेंस बहुत जबरदस्त था। गॉर्डन ग्रीनिज बहुत जल्दी आउट हो गए, लेकिन उसके बाद है विव रिचर्ड, और विव रिचर्ड मतलब एरोगेंस कि अरे चौके छक्के मारूंगा, बस ये 10 ओवर का गेम है, देखो तो ऐसी की तैसी कर दूंगा, इधर चौवा मार रहा है, उधर चौवा मार रहा है, इधर छक्के मार। मदन लाल को तीन ओवर में बहुत मारा। उसके बाद आधे घंटे जो है वो दूरदर्शन पे कनेक्शन चला गया, तो कनेक्शन टूट गया। फिर जब टीवी ऑन होता है तो भारतीय क्या देखते हैं, तीन आउट हो गए, विव रिचर्ड गए। इसमें बड़ी अच्छी कहानी कि मदन लाल ने बोला था कि सर ऐसा है, कपिल देव से तीन ओवर में बहुत चौवे पड़े, तो जबरदस्ती गेंद ली थी कपिल देव से, तो कपिल देव ने भी गेंद दी थी। मदन लाल ने बोला मैं इसको पहले भी आउट कर चुका हूं, इस बार फिर आउट करूंगा। मदन लाल ने गेंद ली, बॉलिंग की, विव रिचर्ड आउट, मारा शॉट, पीछे आउट। बस भारतीय भारत की खुशी का ठिकाने। और उसके बाद वेस्ट इंडीज ताश के पत्तों की तरह बह गए और 140 रन पर ऑल आउट हो गए। अब कपिल देव बताते कि जब मैंने विव रिचर्ड का कैच पकड़ा था, वो टीवी पे दिखाया नहीं, तो उस समय क्या था ना, आपको याद होगा कि जो आपको मतलब आपने टीवी पे देखा होगा, जो लोग थे वो ग्राउंड पे आ जाते थे, तो मेरे ऊपर सारे लोग लद गए खुशी के मारे। और उसके बाद हम लोग जब लास्ट विकेट था कि बस हमको निकलना था, ड्रेसिंग रूम की तरफ हम देख रहे थे कि बस भागे किसी तरीके से। और उसके बाद जैसे ही मैच जीते तो हम भागे, खाना नहीं खाया था, खाना था ही नहीं, भूखी सोई थी उस समय इंडिया इंडिया क्रिकेट टीम। लेकिन भूख किसने, वो जो कहते हैं ना कि पेट भर गया था जीत से, कोई पैसे नहीं। इंडियन टीम भारत आई, भव्य स्वागत, पैसे ही नहीं देने के लिए। उस समय लता मंगेशकर का कॉन्सर्ट कराया गया था, तब सारे टीमों को एक मतलब सारे प्लेयर्स को एक एक लाख रुपए दिए गए थे। और उसके बाद से लता मंगेशकर जो क्रिकेट में लता मंगेशकर का स्थान सबसे ऊंचा हो गया, हर मैच में उनके लिए दो सीट जो है वो रिजर्व करवाई जाती थी।
तो भारत में वहाँ से क्रिकेट ने बहुत ऊपर चला गया क्रिकेट। मतलब उस समय जब भारत World cup जीता ना, तब भारत क्रिकेट में भगवान माने जाने लगा क्रिकेट कि अब क्रिकेटर ही बनना है। फिर आया 1987, कैप्टन कौन थे? कपिल देव, ठीक है। 1975, 79 में कैप्टन वेंकट राघवन थे, 83 और 87 में फिर से कपिल देव थे। और इस बार सुनील गावस्कर का आखिरी World cup था। सुनील गावस्कर ने अनाउंस किया था कि यहाँ से मैं रिटायरमेंट ले लूँगा, लेकिन अब सचिन तेंदुलकर उस समय बॉल बॉय हुआ करते थे और सौरव गांगुली का अब आना बाकी था। नए नए प्लेयर्स आए, नवजोत सिंह सिद्धू, नवजोत सिद्धू कमाल का, मतलब आप ये समझिए कि 1983 में जब वो खेले थे तो उनको बाहर कर दिया था, लेकिन उसके बाद उन्होंने इतनी मेहनत की कि नवजोत सिंह सिद्धू ने लगभग हर मैच में 50 बनाया। चार में पाँच मैचेस थे, चार चारों में 50 बना दिया। और ये मैच कहाँ पे हुआ? इंडिया में। 1987 का World cup इंडिया में हुआ। अब ये भी बड़ी बहुत बढ़िया कहानी है कि यहाँ पे इंडिया पाकिस्तान में हुआ था। भारत ने बोला हम World cup, क्योंकि हम तो डिफेंडिंग चैंपियन थे, हम World cup कराएँगे। इंग्लैंड से छीन लिया उन्होंने और 20 करोड़ की बोली लगा दी, लेकिन ब्लफ कर दिया, बोली तो लगा दी, पैसे भी तो देने, पैसे थे ही नहीं भारत के पास देने के लिए। 16 करोड़ आए, 4 करोड़ कम पड़ गए। तब धीरू भाई अंबानी आए थे, उन्होंने भारत को बचाया था, उन्होंने 4 करोड़ टेबल पे रखे थे, ये लो 4 करोड़ और World cup भारत में ही होगा। पाकिस्तान ने 10 करोड़ की बोली लगाई थी। तो भारत और पाकिस्तान होस्ट कर रहे थे। इंडिया उस समय मोहम्मद अजहरुद्दीन भी आ गए थे, सुनील गावस्कर जो है उनका आखिरी बहुत ज्यादा, क्योंकि उस समय ऐसा था ना कि सुनील गावस्कर के बिना कैसे, जैसे जब सचिन तेंदुलकर रिटायर हुए, हुए थे तो सचिन तेंदुलकर के बिना कैसे क्रिकेट होगा, तो ऐसे सुनील गावस्कर के बिना कैसे यार हम देखेंगे क्रिकेट, ये तो बेकार हो जाएगा। बहुत सब, बहुत ज्यादा इमोशनल थे। लेकिन फिर उसके बाद भारत का आगाज होता है और भारत एक एक करके लीग मैच जीते जाता है, पाकिस्तान को हराता है, बुरी तरीके से हराता है, ठीक है। और फिर भारत जाता है सेमीफाइनल में, बट सेमीफाइनल में भारत को हार झेलनी पड़ती है, ठीक है, शायद ऑस्ट्रेलिया थी या इंग्लैंड थी, लेकिन भारत हारती है। और 1987 का World cup ऑस्ट्रेलिया जीतती है। ऑस्ट्रेलिया बहुत ही आसानी, और उस समय ऑस्ट्रेलिया का दबदबा, एलन बॉर्डर की टीम 1987 World cup जीत गई। फिर 1992 World cup होता, उन्नीस सौ बानवे का World cup. अब सचिन तेंदुलकर आ गए थे, सचिन तेंदुलकर, मोहम्मद अजहरुद्दीन, ये सारे विनोद कांबली, ये ऐसे बड़े बड़े प्लेयर्स। अब इस समय कपिल देव नहीं थे, कैप्टन कौन थे? मोहम्मद अजहरुद्दीन। अब मोहम्मद अजहरुद्दीन को कप्तानी दी गई थी। लेकिन ये World cup दोस्तों इमरान खान के लिए जाना जाएगा। इमरान खान के आज जो पॉलिटिक्स आप देख रहे हो ना, वो 1992 से, अगर 1992 World cup हार जाता तो शायद इमरान खान को कोई पूछता भी नहीं आज। लेकिन इमरान खान एक इतने बड़े लीडर, उनको बहुत जबरदस्त लीडर थे भाई, बहुत जबरदस्त लीडर भाई। जब लीग मैच में 5 रन पे आउट हो गए थे इंजमाम, इंजमामुल हक, एक चौवा मारा फिर आउट हो गए। तो फ्लाइट सेम थी, इमरान मतलब सेम क्या सेम ही तो होगी, सीट सेम थी, एक ही सीट पे इमरान खान और वही बगल में ही इंजमामुल हक बैठे थे। तो इंजमामुल हक थोड़े डर गए कि यार मैं कैप्टन के पास बैठा हूं, मैं इतना खराब शॉट खेल के आउट हुआ हूं, मुझे तो आज डांट पड़ने वाली है। लेकिन जैसे ही वो सीट पे बैठे तो इमरान खान ने बोला कि यार जो तूने चौका मारा था ना वो कमाल का मारा था। तब इंजमामुल हक बोले कि वाह क्या बात है। और उसके बाद फिर जब अगले मैच में वो गए तो उन्होंने ही पासा पलट दिया। इतना मारा इतना मारा कि ऐसी की तैसी। बल्कि इमरान खान ने बोला था कि थोड़ा तेज खेलना और इंजमामुल हक ने बोला कि नहीं, इमरान खान ने बोला था कि तेज खेल के अपना नेचुरल खेलना और जावेद मियांदाद बोल रहे थे कि स्लो खेलना थोड़ा, लेकिन मार मार के भूसी बिगाड़ दी यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की। लेकिन भारत का जो World cup ये बहुत ही बेकार रहा। भारत, आप ये समझिए कि लगभग सारे मैच हारा और 1992 World cup भारत बहुत ही अंडर परफॉर्म किया, बहुत ही अंडर परफॉर्म। शायद उस समय टीम नहीं थी, टीम बन रही थी और भारत सेमीफाइनल तक भी नहीं पहुँच पाया। ये मैच जीता पाकिस्तान ने 1992 World cup. ये ऑस्ट्रेलिया में World cup था, इंग्लैंड को हराया और 1992 में पाकिस्तान ने मैच जीता था, ये World cup जीता था। और इसमें इमरान खान, एक मैच था जिसमें इमरान खान शायद पहले या दूसरे मैच में चौहत्तर रन पे ऑल आउट हो गई थी, ठीक है। तब इमरान खान अब टीम के कंधे झुके हुए, तो इमरान खान ने उस टीम मीटिंग में बोला था ये World cup हम जीत के जा रहे हैं। वहाँ से जो कॉन्फिडेंस है ना वो बहुत ऊपर चला गया था। उस समय इमरान खान, मैच फिक्सिंग उस समय आ चुकी थी क्रिकेट में, और उस समय इमरान खान को काफी प्लेयर्स पे शक था, लेकिन लास्ट में जब फाइनल सेमीफाइनल हो तो उन्होंने बोल दिया था कि आज सब देश के लिए खेलेंगे, ये चीज है। फिर आता है भैया 1996 का World cup. ये World cup भारत के इतिहास में सबसे बुरा World cup होने वाला है, क्योंकि क्रिकेटिंग इतिहास का भारत में सबसे काला दिन था ये। सेमीफाइनल की मैं बात कर रहा हूँ। तो इंडिया, श्रीलंका, पाकिस्तान तीनों मिलकर इसको होस्ट कर रहे थे। भारत बहुत ही शानदार, भाई मोहम्मद अजहरुद्दीन, सचिन तेंदुलकर, अजय जडेजा, नयन मोंगिया, जवागल श्रीनाथ, वेंकटेश प्रसाद, अनिल कुंबले, संजय मांजरेकर, ये एक से एक बढ़ के, नवजोत सिंह सिद्धू, खतरनाक खिलाड़ी थे। और भारत जब खेलता था मजा, लेकिन भारत में एक जो कहते हैं ना रीढ़ की हड्डी कौन था? सचिन तेंदुलकर। उस समय सचिन तेंदुलकर आउट तो पूरी टीम आउट। तो सचिन तेंदुलकर हर मैच में चले। भाई जिस ग्रुप में हम थे, हम खाली श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया से हारे, बाकी सबको हराया और बुरी तरीके से हराया, पाकिस्तान को भी हराया। तो 1996 में 12 टीमें, जो तीन टीमें थी, मतलब हम तीसरे नंबर पे थे ग्रुप बी में, और हमने क्वालिफाई किया सेमीफाइनल के लिए। और उसके बाद नहीं, क्वार्टर फाइनल के लिए हमने पाकिस्तान को हराया। क्वार्टर फाइनल में हमने पाकिस्तान को हराया, बुरी तरीके से हराया। उन्नीस सौ सत्तासी, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ छियानवे, तीनों बार हमने पाकिस्तान को हराया। फिर सेमीफाइनल होता है श्रीलंका के साथ, और वो वो सेमीफाइनल शायद कोई भूलेगा नहीं, क्योंकि भारत के क्रिकेटिंग इतिहास का वो सबसे काला दिन था। श्रीलंका ने पहले बैटिंग की और श्रीलंका ने बुरी, पहले तो तीन आउट हो गए जल्दी जल्दी, बत्तीस पे तीन। फिर अरविंद डिसिल्वा है, उन्होंने बहुत ही शानदार क्रिकेट खेला, पैंसठ रन ताबड़तोड़ बना दिए। और फिर चामिंडा वास में, चामिंडा वास ने जो लास्ट में रन बनाए, पच्चीस रन तेरह बॉलों पे, उससे 250 के करीब जो है वो श्रीलंका का स्कोर पहुँच गया। भारत की बैटिंग करने की बारी आई। देखिए भारत, मुझे आज भी किसी को समझ में नहीं है कि भारत ने पहले बॉलिंग क्यों चुनी। विनोद कांबली ने एक इंटरव्यू में बोला था कि टीम मीटिंग में यह डिसाइड हुआ था कि भारत पहले बैटिंग करेगा, लेकिन यहाँ पे पिच को गलत पढ़ लिया मोहम्मद अजहरुद्दीन ने। मोहम्मद अजहरुद्दीन कप्तान थे और वो पिच में कुछ था ही नहीं, बंजर पिच थी वो, और जैसे जैसे वक्त जाएगा वैसे वैसे पिच और खराब होती जाएगी। अच्छा, टीम मीटिंग में यह डिसाइड हुआ था कि पहले बैटिंग ही बॉलिंग करेंगे। क्यों बॉलिंग करेंगे? क्योंकि श्रीलंका बहुत अच्छा चेस कर रही थी। अजीत वाडेकर उस समय जो क्रिकेटिंग कोच वो बताते हैं बहुत बढ़िया चेस कर रही थी, तो इसीलिए हमने डिसाइड किया था कि हम पहले बॉलिंग ही करेंगे अगर टॉस जीते तो। तो सचिन तेंदुलकर ने बहुत शानदार पैंसठ रन बना दिए ताबड़तोड़। पहला विकेट भारत का आठ रन पे गिरा। अब अट्ठासी पे भारत एक था और उसके बाद सचिन तेंदुलकर आउट हो गए, स्टंप्ड। और फिर भारत की टीम ऐसी लड़खड़ाई कि 125 पे आठ, सारे आउट। फिर यहाँ पे संजय मांजरेकर आउट, सचिन तेंदुलकर के बाद अजय जडेजा आउट, विनोद कांबली अकेले डटे हुए थे, नयन मोंगिया आउट। भारत की टीम संभल ही नहीं पाई, एक के बाद एक आठ विकेट 125 पे, तो भारत ये मैच नहीं जीत सकती थी। उसके बाद जो क्राउड था वो बेकाबू हो गया और क्राउड ने सब फेंकना शुरू कर दिया ग्राउंड पे, जहाँ पे भी कुछ भी मिला जला दिया, पूरे स्टेडियम में आग लग रही है। क्लाइव लॉयड मैच रेफरी, पंद्रह मिनट बाद श्रीलंका के प्लेयर्स वापस आते हैं, श्रीलंका के प्लेयर्स के ऊपर कुछ फेंक दिया। तो अब ये पता चल गया कि भाई ये मैच कॉल्ड ऑफ कर दो, बाय डिफॉल्ट श्रीलंका जीत गया। और फाइनल में श्रीलंका जीता, मतलब मैच हुआ, हरा दिया ऑस्ट्रेलिया को, श्रीलंका जो है वो विनर। तो 1996 का World cup का विनर कौन? श्रीलंका। अब आता है 1999, 1999, इंग्लैंड में World cup होना था। 1999 का World cup भारत की टीम बहुत ही शानदार, बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही बढ़िया भारत ने खेला, अच्छा परफॉर्म किया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली दोस्तों भारत सुपर सिक्स, उस समय सुपर सिक्स का फॉर्मेट था और भारत सुपर सिक्स समझ नहीं पाई। ठीक है, सुपर सिक्स भारत में पहुँची लेकिन भारत को समझ नहीं आया। भारत ने बहुत बढ़िया खेला, ठीक है, टीम वही मोहम्मद अजहरुद्दीन कप्तान, इससे पहले सचिन तेंदुलकर कप्तान बने थे बट हटा दिया था, काफी कंट्रोवर्सी रही थी। और उन्नीस सौ निन्यानवे में बड़ा दिक्कत भी था क्योंकि उस समय कारगिल वॉर भी हुआ था। जस्ट बाद यहाँ पे मैच खेलने गई थी और भारत को पाकिस्तान के साथ भी मैच खेलना था, तो पाकिस्तान के साथ खेले ना खेले, लेकिन पाकिस्तान के साथ मैच खेला और बहुत बुरी तरीके से पाकिस्तान को हराया। तो 1999 World cup Sachin Tendulkar again सारे मैचेस में बहुत बढ़िया परफॉर्म किया, लेकिन यहाँ पे सुपर सिक्स में जब भारत गई वहाँ पे दिक्कत हो गई, समझ ही नहीं आया सुपर सिक्स का फॉर्मेट कि क्या है। इसमें यह था ना कि जो मैचेस आपने जीते हैं, मतलब जो हारे हैं, ठीक है, मतलब कैरी फॉरवर्ड, जो पॉइंट्स आपके खाली जीते हुए मैच के कैरी फॉरवर्ड होंगे, और इसके तहत भारत ने जो पहले मैच जीते वो नलीफाई हो गए। यानी कि आप ये समझिए in, in simple word, super six में छह टीमें हैं, हर मैच को हर टीम को सारी टीमों के साथ मैच खेलना है, यानी कि पाँच मैच खेलना है हर टीम को। ऑस्ट्रेलिया और इंडिया को सारे के सारे मैच जीतते हैं सेमीफाइनल के लिए, एक भी मैच हारा तो टीम बाहर, भारत ऑस्ट्रेलिया से हार गई।
और यहाँ पे भारत पाकिस्तान को हराया, बट अनफॉर्चुनेटली भारत जो है वो नहीं पहुँच पाई। फिर पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया का सेमी फाइनल होता है, पाकिस्तान 133 रन बना, ऑस्ट्रेलिया ने इसको चेस कर लिया, ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड चैंपियन। लेकिन ये बड़ा विवादों में भी रहा, क्योंकि ऐसा बोला जाता है कि बहुत सारे पाकिस्तानी इसमें मैच फिक्स किया था, यार मतलब मैच फिक्स का काफी दिक्कत थी, विवादों में रहा था 1999 का World cup, ठीक है, जो फाइनल था। फिर आता है भैया 2003 का World cup, 2003। ये वाला जो World cup था दोस्तों, ये बहुत ही दिल तोड़ने वाला World cup था। मतलब शायद सबसे ज्यादा अगर भारतीयों का दिल टूटा है तो 2003 के World cup में टूटा है, मेरा भी, इंक्लूडिंग मी। इंडिया टीम उस समय साउथ अफ्रीका में World cup था और इंडियन टीम जो है वो बहुत ही बढ़िया तरीके से गई, जोरों शोरों से गई। और उस समय हर कोई ये World cup देख रहा था। मैं उस समय मुजफ्फरपुर में था, मुझे याद है, तो मैं World cup देख रहा था और इंडिया टीम का बहुत ही बहुत ही खराब आगाज हुआ था। पहले इंडिया ऑस्ट्रेलिया हॉलैंड से 204 रन बनाए थे। सचिन तेंदुलकर ने हर मैच में 50 और एक मैच में 100 बनाया था, तो बावन रन सचिन तेंदुलकर ने बनाए, 204 रन पे आउट हो गई। अब हॉलैंड हार तो गई नीदरलैंड्स, लेकिन इंडिया ने बहुत खराब परफॉर्म किया था, 204 रन बस। अगला मैच ऑस्ट्रेलिया से 124 रन पे इंडिया ऑल आउट। सचिन तेंदुलकर ने 35 के करीब रन बनाए, गई इंडिया। तब दो मैच शुरू में बुरी तरीके से हारी, तब ये मतलब एक मैच बहुत बुरी तरीके से हारी ऑस्ट्रेलिया से, और पहले मैच में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस नहीं, तो सबको लग रहा था कि भाई इंडिया बेकार है, मतलब नहीं जा पाएगी आगे। सौरव गांगुली कप्तान थे, लेकिन अगेन ये जो टीम थी ना ये अलग ही थी। सौरव गांगुली, वीरेंद्र सहवाग, जहीर खान, सचिन तेंदुलकर, मतलब युवराज सिंह, मोहम्मद कैफ, सबको पता था कि भाई ये। और उस समय नेटवेस्ट भारत जीत के आया था 2002 में सेमी, वो जो फाइनल हुआ था जब सौरव गांगुली ने अपनी टी शर्ट उतार दी थी, बहुत बढ़िया। तो उसके बाद हमें देखते हैं कि 2003 में फिर उसके बाद जो मैचेस हुए, भारत ने एक एक जीता, सारे के सारे मैचेस जीते, चाहे वो साउथ अफ्रीका से हो, चाहे वो न्यूजीलैंड से हो, चाहे वो आपका श्रीलंका से हो, चाहे वो कीनिया से हो, और भारत सारे मैच जीत के पहुँच गया सुपर सिक्स मुकाबले में भी सबको हराया सेमी। उस समय खाली भारत एक ही मैच हारा था बस, सिर्फ ऑस्ट्रेलिया से पूरे लीग में, और ऑस्ट्रेलिया बहुत तगड़ा मैच। तो भारत सेमीफाइनल केनिया से था, ठीक है, और केनिया से भारत जीत गया, दो सौ तिहत्तर रन भारत ने बनाए, सौरव गांगुली का शानदार शतक आया, केनिया हार गई। तो भारत सेमीफाइनल में और इधर ऑस्ट्रेलिया, भारत फाइनल में और इधर ऑस्ट्रेलिया फाइनल में। ऑस्ट्रेलिया भारत का फाइनल होना था और ये फाइनल कुछ ऐसा था, भारत बहुत मेहनत कर रहा था, बहुत मेहनत, और ऑस्ट्रेलियन टीम जो है ना वो शॉपिंग कर रही थी, वो वो बस आ रही थी, कुछ नहीं। जैसे भारत लगातार नेट पे प्रैक्टिस कर रहा है, ऑस्ट्रेलियन टीम घूम रही है मॉल में शॉपिंग कर इधर। तो एक, एक वक्त बताते हैं यहाँ पे विक्रांत गुप्ता कि ऑस्ट्रेलिया जो है, मतलब इंडिया जो है वो प्रैक्टिस कर रहे थे, ऑस्ट्रेलिया के छह प्लेयर है, ठीक है, और वो छह प्लेयर ने कुछ नहीं किया, बस आए, भारत वॉलीबॉल खेल रही थी उस समय, तो बस ऐसे राउंड मारा उन्होंने देखते हुए और वापस चले गए। इंटिमिडेशन जो ऑस्ट्रेलिया जिसके लिए, जिसके लिए माहिर है। भारत मैच शुरू होने से पहले ही प्रेशर में आ गया और इस प्रेशर का नतीजा यह हुआ कि हम World cup हार गए। एक अच्छी पिच जिस पे आपको पहले बैटिंग करनी चाहिए थी, सौरव गांगुली ने पहले बॉलिंग चुन ली और पहले ही ओवर में जहीर खान को पड़ गए पंद्रह रन, वहीं से गेम निकल गया। मैथ्यू हेडन, एडम गिलक्रिस्ट ने इतना मारा इतना मारा, दो विकेट आउट तो 115 पे, फिर आए रकी रिकी पॉन्टिंग और डेमियन मार्टिन, मार मार के भूसी बिगाड़ दी। 360 रन ऑस्ट्रेलिया ने बनाए, खेल खत्म था। भारत बैटिंग करने आती है, सचिन तेंदुलकर ग्लेन मैकग्राथ को चौका मारते हैं, लगा किया गई, अगली बॉल पे आउट सचिन तेंदुलकर। सौरव गांगुली निकल के पीछे छक्का मारते हैं, फिर उसके बाद सौरव गांगुली आउट। लेकिन फिर वीरेंद्र सहवाग ने जो पचासी रन की इनिंग खेली, अगर वो रन आउट होते तो शायद हम पुल ऑफ कर सकते थे बहुत तगड़े तरीके से। और आपको बता दूँ कि एक हल्की सी झलक हमको यह मिली थी कि बारिश आ गई थी बीच में साउथ अफ्रीका में, और साउथ अफ्रीका की बारिश ऐसी कि आती है तो पाँच दिन तक होती रहती है। तो एक हमको यह लग रहा था कि डकवर्थ लुईस, जब तक बारिश आई थी भारत आगे चला था ऑस्ट्रेलिया से, तो शायद अगर डकवर्थ लुईस लगता तो भारत जीता World cup, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। एक के बाद एक करके जो इंडिया के विकेट गिरते गए और 233 रन पे Bharat all out, Australia world cup जीत गया। यह बहुत दिल टूटा था, बहुत अच्छा मौका था। फिर आता है भारत के इतिहास का सबसे खराब World cup 2007, 2007। यहाँ इतनी कंट्रोवर्सी हुई, ग्रेग चैपल, राहुल द्रविड़ को कप्तान बनाया गया। ग्रेग चैपल और सौरव गांगुली की कंट्रोवर्सी सबको पता है। सौरव गांगुली को नहीं रहने देना चाहते थे ग्रेग चैपल, सचिन तेंदुलकर को भी नहीं रहना चाहते थे, नहीं रहना था। दो गुटों में उस समय टीम का माहौल बहुत खराब था। हालाँकि भारत को यह लग रहा था कि हम 2007 World cup जीत के जाएँगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। अब इसमें हुआ यह कि टीम का माहौल इतना खराब था दोस्तों, हमको तो लग रहा था बहुत अच्छा, बहुत शो, यहाँ पे खूब बढ़िया स्वागत किया और मजा आने वाला था, क्योंकि 2003 में हम फाइनल में पहुँचे थे। बट सौरव गांगुली से विक्रांत गुप्ता ने जब पूछा कि दादा इस बार तो World cup, कहता बेटा कुछ कह नहीं सकते, या तो ये टीम चैंपियन बनेगी या फिर लेने के देने भी पड़ सकते हैं। सचिन तेंदुलकर, पूरा ग्रेग चैपल ने बर्बाद कर दिया टीम को, पूरा बैटिंग ऑर्डर चेंज कर दिया। कहा जाता है टीम मीटिंग में सचिन तेंदुलकर, जैसे भारत का पहला मैच हुआ बांग्लादेश के साथ, जिसको ओपन करना चाहिए वो ओपन ही नहीं कर रहा है, रॉबिन उथप्पा ओपन कर रहा है सौरव गांगुली के साथ। अब भारत ने, मतलब ये मैच बांग्लादेश एक सौ बानवे रन बनाए भारत ने, और बांग्लादेश ने इसको चेस कर लिया। अब भारत ने एक सौ बानवे रन तो बनाए, लेकिन तब भी लग रहा था हरा देंगे बांग्लादेश को, वेस्ट इंडीज में ये World cup हुआ, लेकिन चेस कर लिया यहाँ पे बांग्लादेश ने, और बांग्लादेश ने भारत को हरा दिया। उसके बाद टीम मीटिंग होती है, टीम मीटिंग में सचिन तेंदुलकर बोलते हैं कि आप मुझे ओपन करने दो साफ साफ, कि मैं आपको अगला मैच जिता दूँगा, क्योंकि फिर देखिए भारत के ग्रुप में नामीबिया, श्रीलंका और बांग्लादेश थी। बांग्लादेश से मैच हार गए, नामीबिया से अगला मैच था जीत गए, चार सौ तेरह रन भारत ने बना दिए। श्रीलंका के मैच में बोला करो या मरो की स्थिति थी, अगर जीतोगे तो आगे जाओगे, ग्रुप सुपर एट होना था। तो अब यहाँ पे था कि आप मुझे मौका तो दो, मैं ओपनिंग करके मैच जिता दूँगा। अच्छा, यही 2002 में हुआ था, बहुत मायूस बैठे थे सचिन तेंदुलकर, जॉन राइट आए, बोले क्या हुआ, कहता मुझे ओपन करना है। ओपन करो, कोच का काम यही होता है भाई, जो प्लेयर को चाहिए। ये गैरी कर्स्टन ने बाद में आगे किया कि क्या चाहिए तुमको, ओपन करना है ओपन करो, तुमको कहां जाना है, तो ओपन। फिर उसके बाद भारत रिजल्ट देखा जब 2003 में भारत ने मतलब फाइनल में पहुँचा, तो अब भारत, सचिन तेंदुलकर ने बोला, लेकिन राहुल द्रविड़ ग्रेग चैपल ने बोला नहीं नहीं ओपन नहीं, आप फोर डाउन ही जाओगे। और नतीजा यह हुआ कि पहले रॉबिन उथप्पा आउट हुए और उसके बाद सौरव गांगुली आउट हुए, फिर उसके बाद सचिन तेंदुलकर सैंतालीस रन पे तीन, तीसरा एक ही पहली बॉल पे आउट हो गई, इनसाइड एज लग के अंदर आई बॉल, खेल खत्म। फिर इंडियन टीम संभल नहीं पाई, राहुल द्रविड़ ने छाछठ रन बनाए और एक सौ तिरासी रन पे, तिरा-, तिरासी रन पे इंडिया ऑल आउट हो गई। श्रीलंका ने ढाई सौ के करीब रन बनाए थे, भारत बाहर हो गया। और उसी दिन पाकिस्तान आयरलैंड से हार के बाहर हो गया था। तो दोनों टीमें बाहर हो गई थी। और वो एक ऐसा मोमेंट था, ग्रेग चैपल और बहुत इंडियन क्रिकेटर्स, मतलब आप ये समझिए कि उस मैच हारने के बाद बहुत सारे प्लेयर्स रोए थे। सचिन तेंदुलकर ने यह सोचा था कि मैं संन्यास ले लूंगा। दोस्तों हमने एक चैनल बनाया अनरेवल्ड करके, उसमें एनिमेटेड कंटेंट आता है, उसको आप सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैंने इस कहानी के बारे में उस चैनल में बहुत अच्छे से बताया है। तो सचिन तेंदुलकर ने यह सोचा कि मैं रिटायरमेंट ले लूंगा। फिर सचिन तेंदुलकर ने एक लंबा चौड़ा स्टेटमेंट भी दिया था, ठीक है, वो कभी बोलते नहीं है, लेकिन स्टेटमेंट यहां सब, आप ये समझिए कि श्रीलंकन टीम, जैसे जब, अ, विक्रांत गुप्ता नीचे गए तो श्रीलंकन टीम सनत जयसूर्या है और यहां बोलते हैं कि यार ओपन क्यों नहीं कर रहे, मास्टर ओपन क्यों नहीं कर रहे। सोचिए श्रीलंका टीम बोल रही है कि ओपन, ओपन क्यों नहीं कर रहे, आपको हमारे लिए काम आसान बना रहे हो। फिर सचिन तेंदुलकर पास आता है और बोलते हैं कि यार देखो मैं तो कह रहा हूं ओपन करने के लिए, लेकिन मुझे कोई ओपन ही नहीं करने दे रहा है, मैं क्या करूं, मैं तो मैच जिता दूंगा। तो इसकी वजह से हम मैच हारे, ग्रेग चैपल की वजह से। और जब मैच हारे, मतलब सीरीज हारे, तो मतलब World cup से हम बाहर हुए, तब एक मीटिंग हुई थी, ठीक है, जिसमें सारे खिलाड़ी, लगभग लगभग सारे खिलाड़ी, कुछ एक चार, चार पांच को छोड़ दे, अ, क्योंकि सचिन तेंदुलकर के साथ हरभजन सिंह, आपका जहीर खान, अनिल कुंबले, अ, युवराज सिंह, वीरेंद्र सहवाग, ये सब के सब आ गए थे, क्योंकि यहां पे ग्रेग चैपल सचिन तेंदुलकर के बलि चढ़ाना चाह रहे थे कि इनको हटाओ इसको। तो अब यहां पे हुआ कि शायद सौरव गांगुली थे, उनसे ही बोला कि आप कप्तानी लो, कुछ भी करके हटाओ, प्रॉब्लम हो जाएगी, वरना ग्रेग चैपल से आप भिड़ो। अच्छा, राहुल द्रविड़ के ऊपर बहुत, वो बेचारे कुछ कर ही नहीं सकते। जब सौरव गांगुली और राहुल द्रविड़ का विवाद चल रहा था तो राहुल द्रविड़ आए थे सौरव गांगुली के पास, तो सौरव बोला कि अरे तुम क्यों आ रहे हो, तो राहुल बोला कि अरे भैया मैं, तुम अगर हटोगे तो मुझे कप्तानी लेनी पड़ेगी। इसमें राहुल द्रविड़ की गलती नहीं, याद रखिएगा, ग्रेग चैपल है। और हार गए हम। लेकिन फिर उसको पता ही है कि नई टीम बनाई और 2007 में हमने टी ट्वेंटी World cup जीता। फिर आता है 2011, सचिन तेंदुलकर को उनके भाई ने बहुत समझाया कि देखो World cup अभी रिटायरमेंट मत लो, अभी एक और World cup है 2011, उसमें हम अच्छी कोशिश करेंगे। और 2011 में we all know क्या हुआ, सबको पता है। भारत, पहला मैच इंडिया होस्ट कर रहा था उसको, बांग्लादेश में भारत, अ, भा-, बांग्लादेश में जो भारत का मैच था, भारत ने 370 रन बनाए और बांग्लादेश को हरा दिया। वीरेंद्र सहवाग ने 175, विराट कोहली ने 100 बनाए थे उसमें। फिर अगला मैच इंग्लैंड से हुआ। इंग्लैंड के मैच आपको याद है टाई हो गया था, भारत ने सचिन तेंदुलकर ने शानदार शतक बनाया था।
तीन सौ तैंतीस सैंतीस के करीब बनाए थे भारत ने और वो मैच टाई हो गया था, वो इंग्लैंड जीत जाता एंड्री स्ट्रॉस, लेकिन जहीर खान के तीन विकेट, पहले यॉर्कर जो एंड्री स्ट्रॉस को, उसके बाद इयन बेल आउट हो गए, तो उसके बाद गेम बदल बदल गया, फिर भारत जीत जाता लेकिन वो मैच टाई हो गया। साउथ अफ्रीका से फिर अगला मैच भारत हार गया, लेकिन उसके बाद सारे मैच भारत ने जीत डाले। और उसके बाद फिर क्वार्टर फाइनल हुआ हमारा, क्वार्टर फाइनल ऑस्ट्रेलिया के साथ। युवराज सिंह को उस समय तक कैंसर हो गया था और युवराज सिंह ने अकेले दम पे ये मैचेस जिताए थे, बहुत जबरदस्त पारी खेली थी। ये टीम एक ऐसी थी ना जो पूरी फील्ड थी, ठीक है भाई। इसमें सचिन तेंदुलकर और वीरेंद्र सहवाग जो है वो ओपन करते थे, फिर उसके बाद गौतम गंभीर आते थे, वो एडेड, फिर विराट कोहली आते थे और एम, फिर युवराज सिंह आते थे, एम एस धोनी जो है वो बाद में संभाल लेते थे। तो टीम बहुत बढ़िया। बॉलिंग में अगर बात करें तो अश्विन, श्रीसंत, जहीर खान, जबरदस्त इनके पास एक्सपीरियंस। तो ये सारे एक बहुत बैलेंस्ड टीम थी ये वाली जो टीम थी। सुरेश रैना का बहुत बढ़िया World cup रहा ये। तो उसके बाद क्या हुआ कि ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया यहां पे, 250 रन ऑस्ट्रेलिया ने बनाए और आखिरी में जो सुरेश रैना और युवराज सिंह की पार्टनरशिप लगी, क्वार्टर फाइनल, फिर इंडिया सेमीफाइनल। अच्छा, पाकिस्तान और भारत का मोहाली में सेमीफाइनल होना था, तो बहुत ही टेंस्ड माहौल था कि भाई होगा क्या। यहां पे हरभजन सिंह बताते हैं शोएब अख्तर के साथ किस्सा कि शोएब अख्तर ने बोला था कि यार फाइनल की टिकट हमको दे दो, फाइनल की दो टिकटें चाहिए। तो हरभजन सिंह बोला भाई क्यों? कहता अरे यार तुम कहां जीतोगे यार सेमीफाइनल, फाइनल में तो हम ही जा रहे हैं। इतनी सुपर कॉन्फिडेंट थी जो पाकिस्तान की टीम थी। फिर और इस ये जो मैच हुआ था ना 2011, मतलब ये बहुत ही हाई प्रोफाइल मैच था, ठीक है, मतलब 25-25 हजार के टिकट डेढ़ डेढ़ लाख के बिके थे। मैच शुरू होता है, इंडिया ने कमाल की शुरुआत, वीरेंद्र सहवाग ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की, ताबड़तोड़। सचिन तेंदुलकर को तीन जीवनदान मिले, पचासी रन बनाए, लेकिन फिर उसके बाद भारत की पारी लड़खड़ा गई, 150 में पांच आउट हो गए, एक के बाद एक। युवराज सिंह शून्य बनाए, धोनी भी। लेकिन उसके बाद सुरेश रैना ने बहुत अच्छी पारी खेली और 40 की पारी बहुत बढ़िया थी, लेकिन तो भारत ने 250 के करीब का लक्ष्य रखा। फिर उसके बाद पाकिस्तान बैटिंग करने आई, 45 रन तड़ातड़ बनाए और उसके बाद फिर पाकिस्तान की टीम बिखरनी शुरू की, ठीक है, और एक के बाद एक पाकिस्तान की टीम बिखरती गई और पाकिस्तान खत्म। यहां मिसबाह उल हक के ऊपर बड़े आरोप लगे थे उस समय कि बहुत स्लो खेले, बहुत ज्यादा विवाद हुआ था कि इतना स्लो क्यों खेले। लेकिन फिर इंडियन इंडिया की टीम सेमी फाइनल में, अब शाहिद अफरीदी उस समय पाकिस्तान के कप्तान थे, शोएब अख्तर से बड़ा विवाद हुआ था, शोएब अख्तर को नहीं खिलाया था शाहिद अफरीदी ने कि तू नहीं खेलेगा ये। एनीवे, तो फिर इंडिया की टीम फाइनल में गई, श्रीलंका, इंडिया श्रीलंका का मैच, श्रीलंका ने पहली टॉस में भी बड़ा विवाद हुआ, ठीक है, कुमार संगकारा दो बार टॉस हुआ था, तो उसके बाद फिर श्रीलंका ने पहले बैटिंग की और फिर रेस्ट हिस्ट्री, इंडिया ने उसको बहुत बढ़िया से चेस किया। लेकिन याद है ना जब इंडिया चेस करने आई थी, जीरो रन पे वन, पहले ही आउट वीरेंद्र सहवाग। उसके बाद सचिन बहुत अच्छा खेल रहे थे लेकिन वो भी आउट, तब लगा अरे अब क्या होगा, अब तो गई इंडिया। लेकिन फिर गौतम गंभीर ने जो अट्ठानवे रनों की पारी खेली और विराट कोहली किसके साथ जो उन्होंने चौंतीस रन बनाए थे विराट कोहली, लेकिन जो पार्टनरशिप लगाई उससे टीम संभल गई। और फिर धोनी ने जो छक्का मारा भयानक, मजा आ गई, वो तो विनिंग शॉट। देन आता है 2015 का World cup, 2015 का World cup. अच्छा, 2015 का World cup विराट कोहली कप्तान थे, ऑस्ट्रेलिया में World cup होना था और इंडियन टीम बहुत बढ़िया, शिखर धवन बहुत जबरदस्त फॉर्म में। और आपको बता दूं कि एक के बाद एक इंडिया ने मैच हराए, रोहित शर्मा और शिखर धवन। शिखर धवन हालांकि दो मैच के बाद बाहर हो गए, उनकी उंगलियों में फ्रैक्चर हो गया था। यह बहुत बड़ा झटका था भारत को, क्योंकि शिखर धवन बहुत बढ़िया खेल रहे थे। लेकिन यहां पे भी पाकिस्तान को पटकनी दी, ऑस्ट्रेलिया में भी तगड़े तरीके से, और भारत सेमीफाइनल में आ गया। और भारत और ऑस्ट्रेलिया का सेमीफाइनल, भारत और ऑस्ट्रेलिया का सेमीफाइनल, बट ये 2003 वाली स्टोरी रिपीट हो गई। इंडिया मैच ही नहीं हारी और ऐसा लग रहा था कि इंडिया तो उड़ा डालेगी, लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने लगा दिए 328 रन। बहुत लंबा टारगेट। स्टीवन स्मिथ ने सेंचुरी बनाई, तगड़े से बैटिंग की, भारत आई, भारत बैटिंग बहुत बढ़िया की, शिखर धवन और रोहित शर्मा छिहत्तर रन पे जीरो, लेकिन उसके बाद टीम लड़खड़ा गई, रोहित शर्मा आउट हुए। और फिर जो वो कहते हैं ना कि विराट कोहली मिचेल जॉनसन को लेके आया गया, विराट कोहली को बाउंसर मारी, विराट कोहली ने घुमाया, पुल हुक किया, ऊपर गई, आउट। विराट कोहली के विकेट के बाद खेल खत्म। 2003 में भी भारत 233 पर ऑल आउट हुआ था, यहां पे भी 233 पर ऑल आउट हो गया। वो बहुत ही एक पेनफुल मोमेंट था। फिर आता 2019 का World cup, 2019 का World cup बहुत ही बढ़िया। ऋषभ पंत को बुलाया गया, ऋषभ पंत आया एज अ रिप्लेसमेंट। अब उसके बाद इंडिया टीम ने अगेन बहुत बढ़िया शुरुआत की। इंग्लैंड में ये World cup होना था, खाली भारत इंग्लैंड से हारी थी, वो भी अब इसमें इस यहां पे अफगानिस्तान से बड़ी चुनौती मिली थी। दो सौ चौबीस भारत ने बनाए थे और अफगानिस्तान ने लगभग लगभग इसको चेस कर लिया था, लेकिन मोहम्मद शमी ने हैट्रिक ली थी। तो सारी टीमों को हराया, ऑस्ट्रेलिया को हराया, पाकिस्तान को डकवर्थ लुइस से हराया, हार गई पाकिस्तान, सारी टीमें हारी, बस इंग्लैंड को छोड़ के। अच्छा, इंग्लैंड और भारत का मैच बड़ा अहम था, क्योंकि इसमें अगर भारत इंग्लैंड को हरा देती, इंग्लैंड ने 338 बनाया था और भारत ने लगभग लगभग उसको चेस कर लिया था, बहुत बढ़िया खेला था ऋषभ पंत ने। और अगर इंग्लैंड जो है, मतलब भारत अगर इंग्लैंड को हरा देता तो पाकिस्तान पहुंच जाती सेमीफाइनल में, लेकिन भारत हार गई यहां पे इंग्लैंड से। और इस World cup में अफगानिस्तान और पाकिस्तान का मैच भी बहुत क्लोज हुआ था, बहुत क्लोज, लगभग हरा ही दिया था अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को। 2019 में फिर सेमीफाइनल होता है न्यूजीलैंड के साथ, भारत और न्यूजीलैंड का सेमीफाइनल। भारत और न्यूजीलैंड का सेमीफाइनल लग रहा था कि भारत तो यूं ही हरा देगा, इससे पहले भी न्यूजीलैंड को हरा ही दिया, हरा ही चुकी थी भारत। अब 240 रन न्यूजीलैंड ने बना दिए, लेकिन दोस्तों आपको याद होगा बारिश हो गई, 240 रनों के बाद बारिश होगी। उस दिन अगर मैच होता तो भारत जीत जाता। सचिन तेंदुलकर भी बताते हैं, क्योंकि सबको लग रहा था इंडिया इंडिया इतने अच्छे फॉर्म में थी भाई, रोहित शर्मा के तीन शतक, विराट कोहली बहुत बढ़िया खेल रहे थे, तो लगा कि यूँ जीतेंगे यूँ, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। विराट कोहली कप्तान थे, महेंद्र सिंह धोनी, सबको लग रहा था कि भाई भारत को कोई हरा ही नहीं सकता, बट फिर हम ये देखते हैं कि अगले दिन मैच चला गया, और अगले दिन जब मैच गया, भारत पहले बैटिंग करने आई, मतलब भारत जब बैटिंग करने आई, रोहित शर्मा आउट, खेल खत्म। शिखर धवन, विराट कोहली, दिनेश कार्तिक 28 पे 4 गिर गए। हार्दिक पांड्या और ऋषभ पंत ने इनिंग को संभालने की कोशिश की, लेकिन आज भी बोला जाता है उस समय महेंद्र सिंह धोनी को आना चाहिए था, क्यों नहीं यार, बहुत बेवकूफी भरा डिसीजन माना जाता है ये। छाछठ रन तक इंडिया पहुँची, लेकिन फिर एक बहुत ही गैर जिम्मेदाराना शॉट खेला यहां पर ऋषभ पंत ने, आउट हो गए वो, पाँच विकेट। उसके बाद फिर हार्दिक पांड्या आउट हो गए, छह विकेट। और फिर आते हैं रविंद्र जडेजा। रविंद्र जडेजा ने इतना मारा, चौवे छक्के, मतलब आप ये समझिए कि लगभग लगभग पुल ऑफ कर दिया था ये। मुझे याद है कि 36 बॉलों पे 60 रन चाहिए थे, 33 बॉलें बची थी, रविंद्र जडेजा ने छक्का मारा स्ट्रेट, बहुत ताबड़तोड़ 60 रनों की पारी खेली उन्होंने, लेकिन फिर रविंद्र जडेजा आउट हुए। 12 गेंदों पे 29 रन चाहिए थे, बॉल डाली यहां पे फर्ग्यूसन, मारा घसीट के छक्का यहां पे महेंद्र सिंह धोनी ने। सबको लगा अरे धोनी है तो मुमकिन है, लेकिन उसके बाद वो हुआ वो रन आउट। धोनी ने ऐसे शॉट खेला, ठीक है, थर्ड मैन की तरफ बॉल गई, उधर दौड़ते हुए आए मार्टिन गप्टिल, पकड़ा, दो रन के लिए धोनी भागे, नहीं भागना था लेकिन भागे वो, मारा, समझिए एक स्टंप को एम कर रहे थे, खाली एक ही स्टंप दिख रहा था, वो एक स्टंप पे बॉल लग गई, आधे इंच से महेंद्र सिंह धोनी चूक गए। उस दिन महेंद्र सिंह धोनी रोए थे और भारत का सपना टूट गया। बहुत ही पेनफुल मोमेंट आई है। और इस World cup 2023 का World cup, भारत बहुत अच्छे फॉर्म में है, ऐसा लग रहा है भारत अजय है, जो जैसी 2003 में ऑस्ट्रेलिया की टीम थी वो टीम लग रही है भारत में, तीनों डिपार्टमेंट बहुत बढ़िया। और आज फिर से न्यूजीलैंड से मैच है दो बजे से, तो हम यही उम्मीद करें कि आज इंडिया World cup जीते और ऐसी की तैसी करे, फाइनल भी जीते उन्नीस को। तो ये एक पूरा पूरी कहानी थी कि कैसे भारत का, अ, भारत की जर्नी रही है ये World cup की। आई होप आपको पसंद आई होगी। तो सेल जो है वो हमारी चल रही है और भैया अब तो दो बजे तो सड़कें सूनी होने ही वाली हैं। मैं भी चलिए जल्दी जल्दी लेक्चर्स कर रहा हूं, मैच देखेंगे और कल इसकी बात करेंगे। Thank you so much.